चलिए सर एक और क्वेश्चन आपके सामने। क्या कहता है सर क्वेश्चन में? कहता है give the below following profit having. कहता है पहले हाफ में यानी छह महीने में ये सेल्स और प्रॉफिट और नेक्स्ट हाफ में ये सेल्स और profit. Fix cost first half equal to during the second half. कहता है भैया जो फर्स्ट, जैसे अगर एक लाख रुपए फिक्स कॉस्ट हुआ तो छह महीने के होंगे पचास और बाकी छह महीने के हो जाएंगे पचास। Selling price per unit variable cost remain unchange. Sir इसमें कोई बदलाव नहीं आएगा, बहुत अच्छी बात है। Calculate the following PV ratio each half. तो अगर पीवी रेशियो हम बात करें ईच हाफ का तो सिंपल सी बात है और बहुत ही सिंपल सी बात है सर कि हमारा पहले हाफ और दूसरे हाफ की हम बात करें पीवी रेशियो तो वही फॉर्मूला लग जाएगा, change in profit upon change in sales. तो पीवी रेशियो जो पहले निकलेगा हमारा टोटल उसको दो से डिवाइड कर दिया जाएगा। इधर देखिए PVR, PVR is equal to change in profit divided by change in sales. तो सर चेंज इन प्रॉफिट है आठ हजार divided by change in sales है बीस हजार इंटू हंड्रेड। तो ये पूरे साल का निकलेगा ना, साल का क्या छः महीने का ही है, दोनों सेम ही रहेगा इक्वल। हमने छः महीने का ही लिया है तो छः महीने का ही आएगा। वॉइस भी चेक कर लीजिएगा। चलिए आठ हज़ार डिवाइडेड बाय ट्वेंटी थाउजेंड, ये आ गया सर चालीस परसेंट। तो छः महीने का ही ईच हाफ का चालीस परसेंट पीवी रेशियो है। सर समझ में नहीं आया ये ईच हाफ का हमारा फोर्टी परसेंट कैसे आएगा और ये बात कैसे पता चली कि ईच हाफ का है। तो क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन में हमने जो डिफरेंस लिया है ना प्रॉफिट का वो आधे साल का ही है, तो जो भी निकल के आया वो आधे साल का निकल के आया और कुछ चेंज भी नहीं होने वाला। सेल्स चेंज हो जाने से पीवी रेशियो थोड़ी चेंज होता है। मान लो मेरा फोर्टी परसेंट पीवी रेशियो है तो हज़ार तो यहाँ चालीस होगा, चार हज़ार होगा, सॉरी चार सौ होगा, और अगर यहाँ मैं बारह सौ कहूँ तो यहाँ अड़तालीस सौ होगा। यानी उसके साथ साथ वेरिएबल कॉस्ट भी बढ़ता है। तो एक बात ध्यान रखना है कि आपका चेंज के साथ साथ कभी भी पीवी रेशियो नहीं बदलता अगर सेल वो बदल जाए तो।
ठीक है, अगला कहता है sir fix cost each half का। ठीक है सर, सेल्स का फॉर्मूला पुट कर दीजिए, फिक्स कॉस्ट भी सेम ही रहेगा, कह दिया था ऊपर दोनों सेकंड हाफ सेम ही रहेगा। तो सेल्स क्या होता है हमारा, sales is equal to VC plus में एफसी प्लस में प्रॉफिट हो गया हमारा। तो सर सेल्स हमें दे रखा है फर्स्ट हाफ का एक लाख, वीसी दे रखा है सर थर्टी, नहीं प्रॉफिट है वो तो, वीसी नहीं पता तो साठ परसेंट होगा, तो यानी साठ हज़ार, क्योंकि चालीस है तो उल्टा कर देंगे हम, प्लस एफसी और प्लस प्रॉफिट। सर प्रॉफिट निकाला था ना, कितना दे रखा है तीस हज़ार, तो सर एफसी आ गया हमारा दस हज़ार। तो पहले हाफ का देखिए equal to during the second half जो फिक्स कॉस्ट है, तो पहले हाफ का दस है तो दूसरे हाफ का क्या रहेगा हमारा दस ही रहने वाला है। आ, नहीं आ, जो है फुल ईयर का हमारा आ गया, पहले हाफ का आ गया और दूसरे हाफ का भी रहने वाला है। इसमें बताइए कोई दिक्कत नहीं, समझ में आया सर? पहले क्वेश्चन के बाद हमने कर लिया, दूसरा क्वेश्चन भी कर लिया, तीसरा कहता है break even point of each half. ठीक है सर, ये हाफ हाफ करके कंफ्यूज कर रहा है, बाकी है नहीं कुछ क्वेश्चन में जान। ब्रेक इवन पॉइंट, तो सर पहले वाले का ब्रेक इवन पॉइंट निकाल लो, दूसरे वाले का निकाल लो, सर सेम ही रहना है। क्यों रहना है सर? डबल कर देंगे बस उसको हम। तो ब्रेक इवन पॉइंट क्या होता है सर? फिक्स कॉस्ट होता है डिवाइडेड बाय पीवीआर। बहुत सिंपल सी बात है, ये फर्स्ट हाफ का निकला है, फिक्स कॉस्ट कितना है हमारा दस हज़ार और पीवीआर कितना है एक हाफ का फोर्टी परसेंट, जीरो पॉइंट फोर। तो ये ई आपका ईच हाफ का था, फिक्स कॉस्ट जो था ईच हाफ का पूछा था, तो कहता है fix cost each half and full year. अच्छा ईच हाफ का ये हो गया, और आप फुल ईयर का पूछते हो ना फिक्स कॉस्ट, तो सर फिक्स कॉस्ट हो जाएगा फुल ईयर का दस हज़ार गुणा में दो हो जाएगा, इक्वल है दैट इज ट्वेंटी थाउजेंड। तो यहाँ पे सर क्या आएगा, दस हज़ार divided by point four, sir पच्चीस हज़ार आ गया पहले हाफ का ब्रेक इवन। दूसरे हाफ का भी यही रहेगा सर ब्रेक इवन, है ना। और फुल ईयर का पूछेंगे तो दो से मल्टीप्लाई कर देंगे। पहले हाफ का पच्चीस हज़ार और इसने क्या पूछा फुल ईयर का भी बताओ, तो सर फुल ईयर का, फुल ईयर का सर पच्चीस हज़ार इंटू में दो कर दो, यानी पचास हज़ार। हाफ ईयरली सेल्स आपको गिवन है, अन प्रॉफिट इफ फोर्टी थाउजेंड, आपको बताना है हाफ ईयरली सेल्स रहे, earn profit earn half yearly profit चालीस हजार, सेल्स बताने यानी डिजायर्ड सेल्स की बात कर रहे हैं सर। तो डिजायर्ड सेल्स कैसे निकालोगे सर? फिक्स कॉस्ट प्लस में प्रॉफिट डिवाइडेड बाय पीवीआर। तो फिक्स कॉस्ट कितना है सर?
ये हाफ ईयरली की बात कर रहा है, फिक्स कॉस्ट क्या था टेन थाउजेंड, डिजायर प्रॉफिट कितना रख लिया इन्होंने, ओ तेरी चालीस हजार रुपये कमाना चाहते हैं, डिवाइडेड बाय पीवीआर, पीवीआर कितना था हमारा फोर्टी परसेंट, जीरो पॉइंट फोर, तो दस हज़ार प्लस चालीस हज़ार डिवाइडेड पॉइंट फोर, डिज़ायर बहुत बड़े हैं तो एक लाख पच्चीस हज़ार का इनको सेल करना पड़ेगा, तब जाके ये चालीस हज़ार कमा पाएंगे। किसमें, आपका half yearly sales. Half yearly sales का मतलब फर्स्ट हाफ का या सेकेंड हाफ जो भी रहे, करना आपको इतने प्रॉफिट के लिए पड़ेगा एक पच्चीस का। Annual sale if earn profit of rupees, कहता है कि एनुअल सेल्स बताइए अगर अर्न प्रॉफिट करना चाहता है रुपीस नब्बे हजार। ओके सर, एनुअल, तो एनुअल बताने के लिए ये तो हाफ ईयरली था, एनुअल फिर से डिजायर सेल पूछ लिया इसने, तो फिक्स कॉस्ट एनुअल वाला और प्रॉफिट और डिवाइडेड बाय क्या कर देंगे सर, अगेन पीवीआर। तो फिक्स कॉस्ट एनुअल वाला बीस हज़ार है प्लस प्रॉफिट कितना हो जाएगा सर नब्बे हज़ार डिवाइडेड बाय पीवीआर। अब कुछ बच्चों के जहन में हो सकता है डाउट, ठीक है, कुछ बच्चों का डाउट हो सकता है पीवीआर सर एनुअल, बिल्कुल एनुअल लो हाफ ईयरली, पीवीआर तो पीवीआर रहता है, उससे फर्क नहीं पड़ता सेल्स के बदलने से। तो बीस हज़ार प्लस नब्बे हज़ार डिवाइडेड बाय पॉइंट कितने परसेंट था, पॉइंट फोर, तो ये आ गया टू सेवेंटी फाइव। मैं एक बार समझा देता हूँ, देखिए एक बार पीवीआर निकल गया ना तो पीवीआर बदलता नहीं है, उस चीज़ को मैं समझा दूं, कुछ बच्चों के माइंड में क्वेरी रहेगा, ठीक है। जैसे मान लो मैं दो महीने का बता रहा हूं आपको काम, सर सेल्स है दो महीने का मेरा एक लाख और वेरिएबल कॉस्ट है मेरा अस्सी हज़ार, तो what is the PV ratio. और सर चार महीने का सेल्स मेरा पता है क्या हो जाएगा, सेल्स हो जाएगा मेरा चार लाख और वेरिएबल कॉस्ट जो रहेगा वो रहेगा एटी परसेंट मान लेते हैं, ठीक है। तो अब मान लीजिए पीवीआर अगर यहाँ पे मैं निकालूं तो पीवीआर क्या होगा हमारा, कंट्रीब्यूशन, कंट्रीब्यूशन बीस हज़ार डिवाइडेड बाय एक लाख इंटू हंड्रेड, तो समझिएगा तो बीस परसेंट रहा। सर यहाँ पे हमने सेल्स बढ़ाया है, वेरिएबल कॉस्ट यहाँ भी एट्टी था, यहाँ भी एट्टी था, ये चार महीने का ये, तो क्या पीवीआर बदलेगा, चेक करते हैं पीवीआर। तो हमारा कंट्रीब्यूशन कितना होगा, ये अगर देखा जाए तो बत्तीस हज़ार हो जाएगा, चार तीन बीस तो अस्सी हज़ार, और अस्सी हज़ार डिवाइडेड बाई क्या आ जाएगा हमारा अगेन चार लाख इंटू में हंड्रेड। चेक करते हैं कैलकुलेटर पे, मुझे तो पता है आपके विश्वास के लिए सिर्फ।
देखिए अगेन ट्वेंटी परसेंट। तो सर पीवीआर रेशियो ना हमारा चेंज नहीं होता irrespective half year, two year, three year, year respective, जब तक वेरिएबल कॉस्ट में चेंज ना आए, जब तक सेलिंग प्राइस पर यूनिट में चेंज ना आए, तब तक पीवीआर हमारा बदल नहीं सकता। तो इसलिए पीछे मैंने क्या करा है, पीवीआर देखेंगे तो हर जगह मैंने फोर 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 यानी आपका फोर्टी परसेंट फोर्टी परसेंट ही लिया है। समझ में आया आपको? क्लियर है? चलिए इसको भी नोट कर लीजिए।